दोस्तो Poco Company ने रिसेंटली अपनी C-Series में एक नया स्मार्टफॉन लॉंच कर दिया है इससे पहले मार्केट में Poco C-55 था जो की 8-9,000 रुपे की रेंज में बैड़ता था लेकिन अब उसकी जगवा लेने आ गया है Poco C-65 जिस बज़ा से अब Poco C-55 आपको बहुत सस्ता मिल जाएगा मातर साड़े 6,000 रुपे का दोनों ही हमारे पास वेस बेरियंट है यहाँ पर 4GB RAM के साथ आते हैं दोनों स्मार्टफॉन लेकिन अभी जो C-65 है इसमें स्टोरेज आपको तगड़ा मिलने वाला है 128GB का पहले जो था वेस बेरियंट उसमें 64GB का स्टोरेज आपको दिया गया था तो तो फोको C-65 लॉंच हुआ है दोस्तो साड़े 8,000 रुपे के अंदर और आपको अगर ज्यादा RAM स्टोरेज चाहिए तो इसके और वेरिंट आपको मिल जाएंगे बॉक्स पैकिंग बिल्कुल वैसी रखी गई है यलो कलर का बॉक्स ब्लैक फॉन्ट में सारी डिटेल्स मोबाइल का डिजाइन बॉक्स पर नहीं दिखाना है और बॉक्स के बैक साइड में आपको हाइलाइट फीचर्स मैंसन मिल जाते हैं जिने मैं वीडियो में आपको आगे बताता रहोंगा तो चलिए दोस्तों फटाफट से दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स उपन कर लेते हैं तब तक आप भी चैनल पर नहीं आये हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजे क्योंकि ऐसी वीडियो आप के लिए मैं या पर रेगुलर लाता रहता हूं तो सबसे उपर आपको स्मार्टफोन रखे हुए नजर आते हैं इन्हें रखते हैं फिलाल साइड अं दोनों स्मार्टफोन के साथ बिल्कुल सेम टू सेम मिलते हैं कोई वी अंतर नहीं है चोटे-चोटे साइज के जो चार्जर अडप्टर हैं यह अनली 10 वॉर्ट के हैं दोस्तों 5 वोल्ट 2 एंप्यर की आउटपुट रेटिंग इन चार्जर से आपको मिलती है लेकिन आप स्मार्टफोन के साथ 10 वोर्ट का काफी जादा टाइम लेता है और यूस्वी केविल में अंतर आ गया दोस्तों अब आपको टाइप A to टाइप C मिल रही है पहले जो स्मार्टफोन थे उनमें माइक्रो यूस्वी केविल दी गई थी अब इनको साइट करके हम आ जाते हैं डिरेट स्मार्टफोन पर और ये देखिए दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रेंच साइट का लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा दोनों ही स्मार्टफोन ड्रॉप नौल दिस्प्ले के साथ आ रहे हैं दोस्तों और कोई प्री अप्लाइड स्क्रेच गाल दोनों प लेकिन आप जो back panel है दोस्तों इसको देखे ध्यान से विल्कुल flat back panel dual tone finishing उपर आपको light का reflection बहुत कमाल का देखने को मिलेगा नीचे matte type की finishing दी गई है हाला कि cover लगा के ज़रूर रखना दोस्तों जितना बड़िया back panel लग रहा है उतनी जल्दी scratches भी इस पर आ सकते हैं और जो camera 55 था इसमें आपको dual camera ही मिलते थे mean camera दोनों दे रहे हैं आपको 50 Megavixel का यहां 2 Megavixel का micro sensor और AI lens camera दिया गया है और यहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ AI lens camera ही मिलता था LED flashlight दोनों में आप यहां पर देख सकते हैं fingerpin sensor आपको C65 में नजर नहीं आ रहा होगा क्योंकि यह आपको side में fingerpin sensor दे रहा है front में आपको 8 Megavixel का selfie camera दे रहा है focus C65 C55 में only 5 Megavixel का selfie camera दिया गया था corner rounded यहां आते ही panel जो है flat हो जाते हैं right side में power on की उपर volume rockers और जो यहां है उपर की side 3.5 mm का audio jack कोई secondary mic नहीं कोई IR blaster नहीं नहीं dual studio speaker का support आपको मिलता है left side में मिलती है sim tray triple card slot के साथ और bottom में primary mic charging jack और speakers दिये गए हैं दोनों smartphone को already हमने boot करके तो रखा हुआ है इनकी जो brightness है इसे भी 100% कर लेते हैं only 450 nits तक की ही peak brightness नलती है दोनों smartphone में बढ़ाये जा सकता था दोस्तों कम से कम 580 nits तक की peak brightness दे देनी चाहिए थी और जो यह edge और bezel से दोस्तों मोटे मोटे ही ल pre-install application के साथ-साथ free में काफी सारे games भी फोनों में मौजूद मिल जाते हैं हाला कि इनको आप uninstall भी कर सकते हो अच्छ दोनों smartphone का का काफी smooth मिल जाता है C65 में मिलता है 90 Hz का refresh rate और C55 में आपको 60 Hz का ही refresh rate मिलता है बात कर लेते हैं दोनों की display की तो 6.74 inch की बड़ी display मिलती है आ आपको IPS LCD का panel दिया गया है aspect ratio है 229 screen resolution 720 x 1600 pixel 720 x 1650 pixel pixel density 267 ppi 268 ppi height देखें तो 168 mm की height आपको C65 में और 168.7 mm की height आपको C55 में मिलती है thickness मिलेगी 8.09 mm की C65 में और C55 में आपको 8.7 mm की thickness मिलती है यानि कि ये थोड़ा मोटा smartphone है 192 gram दोनों smartphone का weight रखा गया है दोनों के अंदर 5000 image की battery को fit किया गया है setting को open करते हैं दोनों smartphone की तो जो setting का interface है वो दोनों smartphone का बिलकुल same to same आपको नजर आएगा जहां सारे option आपको 13 MIUI version 13 इसमें दिया गया है storage meter आपको मिल जाते हैं जिन पर click करके आप storage से related सारी information को प्राप्ट कर सकते हैं तो यह देखिए 64GB यहां 128GB का storage दिया गया है बाकि storage जो type है eMMC 5.1 का मिलता है और expandable memory दोनों में आप 1TB तक बढ़ा सकते हो Android 13 के साथ आता है नया वाला और यह जो पहले c55 यह Android 12 के साथ आ रहा है डिटेल में चलते हैं दोस्तों तो 4G RAM प्लास 2G Virtual RAM यहां 4G RAM प्रोसेसर बिल्कुल सहें 2 Gigaards का octa-core और chipset आपको बिल्कुल सहें मिलेगा MediaTek Helio Z85 का जो based है 12 NM के fabrication पर graphic Mali G52 के आपको दोनों स्मार्टपॉन में मिल जाते हैं इसके अलावा जो RAM टैप है वो LPDDR4X की RAM आपको दोनों स्मार्टपॉन में दी गई है अब दोनों स्मार्टपॉन के जो camera है उन पर एक छोड़ी सी नजर डालते हैं तो यह हमने दोनों स्मार्टपॉन के rear camera को normal mode में on कर दिया है तो हलका सा color का अंतर नजर आ रहा है यहां थोड़ा सा colorful ल आप इनसे वीडियो सूट कर सकते हो more setting में देखे तो time lapse बिल्कुल same features slow motion दोनों में नहीं दिया गया है दोस्तो तो camera features देखे तो ज्यादा कोई features आपको camera में नहीं मिलेंगे दोस्तो बाकि जो front selfie camera है वो ज्यादा better आपको Poco C65 का मिलेगा जो latest वाला है दोस्तो इसका camera ज्या smartphone चाहिए जो कि आपको YouTube WhatsApp Facebook Instagram टेलिग्राम गूगल फेफ फॉन पेपेटियम जैसी application चला के दें बहुत ही बढ़िया smartphone है दोस्तो यह C55 बे बढ़िया है दोस्तो साड़े 6000 पर का हो गया है दोस्तो अगर आपका budget ही बहुत कम है बढ़ी मुस्किल से आपने कटे किया है फिनिसिंग वाला smartphone तो यह भी बुरा नहीं है दोस्तो इसमें आपको भरपूर मातरा में storage मिल रहा है साड़े 8000 रुपे का offer का यूज करने के बाद अगर यह 8000 रुपे के असपास भी मिल जाता है तो आप इसे purchase करने की सोच सकते हो हलके बुलके gaming दोनों smartphone में कर सकते हो G85 क का chipset दिया गया है हाला कि अगर आप heavy user हो दोस्तों तो skip कर दीजे इन smartphone को यह multitasking और भेंकर gaming के लिए नहीं बने हुए है इतने heavy use नहीं कर पाऊगे आप इन smartphone में लेकिन normal use के लिए दोनों ही smartphone अपने-पने में बहतर है